आपको Slice एप्लीकेशन का बारे में बताऊंगा। Slice एप्लीकेशन का Purchase power को कैसे इंक्रीज कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो। आप लोन लेना चाहते हो Slice से, जितना आपको Slice में लोन मिल रहा है उससे ज़्यादा लोन चाहिए आपको, तो कैसे ज़्यादा कर सकते हो लोन अमाउंट को, इस बारे में बताऊंगा। इसका अलावा Slice एप्लीकेशन में Slice कार्ड मिल जाता है। यहाँ पे आप पैसा ऐड करके शॉपिंग वगैरह कर रहे हो तो आपको 1% करके मिल जाएगा तुरंत। आप जितना पैसा ऐड करके शॉपिंग कर रहे हो, कुछ पैसा शॉपिंग करने के बाद भी रह जाता है तो आप विड्रॉल कर सकते हो किसी भी अकाउंट पे, यूपीआई पे। और आप शॉपिंग कर रहे हो 1% करके कमीशन मिल रहा है Slice अकाउंट बैलेंस में, वो भी रह जाता है, आप विड्रॉल में जाके यूपीआई में अकाउंट में विड्रॉल कर सकते हो। लेकिन मैं इस वीडियो में Slice अकाउंट बैलेंस का बारे में नहीं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ Slice बोरो का बारे में, Slice लोन अमाउंट का बारे में। आप लोन अमाउंट को कैसे ज़्यादा कर सकते हो, मैं 3 ट्रिक देने वाला हूँ लोन अमाउंट को ज़्यादा करने के लिए। फर्स्ट जो ट्रिक दे रहा हूँ धीरे धीरे ज़्यादा होगा, बहुत ही कम अमाउंट में ज़्यादा होगा। सेकेंड जो ट्रिक देने वाला हूँ उससे ज़्यादा इंक्रीज होगा। तीसरा जो ट्रिक देने वाला हूँ, आप अपना लोन अमाउंट को, Purchase power को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो। आपको लोन का ज़रूरत नहीं है क्या, कभी कभार 500 1000 का ज़रूरत है, कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। आप Slice एप्लीकेशन को यूज कर रहे हो, थोड़ा बहुत आपको मिल जाएगा, आप लोन वगैरह ले सकते हो, बोरो कर सकते हो। आपको जितना भी लोन मिला है, जितना भी Purchase power मिला है, आप यूज करते जाओगे तो थोड़ा थोड़ा करके इंक्रीज होता जाएगा, ज़्यादा होता जाएगा, लेकिन बहुत ही कम ज़्यादा होगा, एक साथ ज़्यादा अमाउंट इंक्रीज नहीं होगा। आपका पास 5000 है पकड़ लो, आप Slice एप्लीकेशन को यूज कर रहे हो तो 2-4 महीने के बाद और 2000 ऐड हो जाएगा, 7000 हो जाएगा, और 6 महीने के बाद, 1 साल के बाद और 3000 ऐड हो जाएगा, 10,000 हो जाएगा। आप Slice एप्लीकेशन को यूज कर रहे हो तो। अभी मैं दूसरा ट्रिक बता रहा हूँ। सेकेंड ट्रिक है, आपको जो पैसा मिल रहा है Purchase power में, पकड़ लो मुझे 60,000 मिला है, इससे मैं 2000 लोन ले लेता हूँ, 2000 Purchase power मैं बोरो कर लेता हूँ क्योंकि मुझे ज़रूरत है। और 2000 बोरो करने के बाद जो मैं टाइम पे लौटा दूंगा, वापस कर दूंगा टाइम टाइम पे, और ऐसे 1-2 बार करने के बाद Purchase power में और भी ऐड होता जाएगा, और भी ज़्यादा होता जाएगा, Purchase power increase होगा। वो भी मैं तीसरा ट्रिक दे रहा हूँ, आपको ज़्यादा लोन चाहिए, आपको ज़्यादा Purchase power चाहिए Slice में, तो इस ट्रिक को यूज करना जरूर। Slice बोरो में आपको जितना भी मिला है, पकड़ लो 5000 मिला है, आप 5000 ले लो, आपको पैसा का ज़रूरत है, आप लोन लेना चाहते हो, बोरो करना चाहते हो तो 5000 ले लो। 5000 है आपका Purchase power में, 5000 ले लो। लेकिन आपको ज़्यादा चाहिए तो कैसे ज़्यादा होगा मैं बता रहा हूँ। और टाइम पे लौटा दो, आपको टाइम का अंदर लौटाना है, और आप टाइम में लौटा रहे हो और दोबारा से आप ले लो।
ऐसे एक दो बार पूरा लेने के बाद, जैसे मुझे 60,000 मिला है, 60,200, 60,200 ले लेता हूँ, टाइम पे वापस करके दोबारा से 60,200 लोन ले लेता हूँ, बोरो कर लेता हूँ। तो ऐसे एक दो बार करने के बाद बहुत ज़्यादा अपग्रेड हो जाएगा मेरा जो लोन अमाउंट है, जो Purchase पावर बहुत ज़्यादा अपग्रेड होगा। आपको लोन अमाउंट ज़्यादा करना है तो ऐसा कर सकते हो। और एक बात मैं आप लोग को बता रहा हूँ, आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। कभी कभी खुद से ज़्यादा कर देता है Slice और कभी कभी नोटिफिकेशन भेज देता है। जैसे ऊपर में नोटिफिकेशन आया है, देख लो, इंक्रीज Purchase पावर अपडेट का ऑप्शन आया है। मैं अपडेट में वो भी क्लिक करता हूँ तो शायद तुरंत वो भी 60,200 से ज़्यादा हो सकता है और भी, और वो भी ज़्यादा नहीं हो रहा है, एक दो दिन का अंदर Purchase पावर इंक्रीज हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। आप बोरो कर रहे हो, लोन ले रहे हो, फ्लैट चार्ज तो लगेगा, थोड़ा चार्ज लगेगा, लेकिन आप टाइम पे वापस कर रहे हो, जैसे एक महीने के अंदर वापस कर रहे हो तो और एक्स्ट्रा इंटरेस्ट नहीं लगता है। ऐसे एक दो बार कर दोगे आपका Purchase पावर ज़्यादा कर दिया जाएगा। मैं जब first time Slice account create किया था, मुझे करीबन 3000 मिला था, 3000 रुपया मिला था। और 3000 रुपया से मैं Slice एप्लीकेशन को सिर्फ यूज करता हूँ और मैं लोन नहीं लेता हूँ, बोरो नहीं करता हूँ। शायद वीडियो बनाने के लिए एक दो बार आप लोग को दिखाने के लिए बोरो किया था, 500 1000 ऐसा आप लोग को दिखाने के लिए, तुरंत वापस कर दिया था, क्या एक दिन बार वापस कर दिया था, सिर्फ इतना ही यूज किया हूँ। और 3000 से आज 60,000 हो चुका है मेरा लोन अमाउंट Purchase पावर। मैं वो भी 60,200 रुपया ले सकता हूँ, लेकिन वो भी ज़रूरत नहीं है और लेना भी नहीं है। आप लोग लेना चाहते हो तो क्या करना पड़ेगा, कैसे अपना लोन अमाउंट को ज़्यादा कर सकते हो, मैं बता दिया। और बहुत ही आसान तरीके से बोरो करके यूपीआई सिलेक्ट करके क्या अकाउंट सिलेक्ट करके आप लोन ले सकते हो। इंस्टेंट लोन देता है, इंस्टेंट बोरो कर सकते हो। और आप कभी भी बोरो कर रहे हो, सही से फ्लैट चार्ज इंटरेस्ट चेक कर लेना, आपको जानकारी होना चाहिए।